नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। MP police constable exam के लिए सामान्य ज्ञान और मैथ के क्वेश्चन देखेंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इस आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, मोरक्को का यात्री इब्न बतूता किसके समय में भारत आया था? तो ऑप्शन डी मोहम्मद बिन तुगलक। भारत में एक रुपए का नोट किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो ऑप्शन डी वित्त सचिव के द्वारा। कागजी मुद्रा जारी करने वाला पहला देश कौन सा है? ऑप्शन ए चीन। प्रतिवर्ष आठ अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? ऑप्शन सी भारतीय वायु सेना दिवस। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? Option B Lausanne. लोहे की कील पर जंग लगने पर क्या होगा? ऑप्शन बी उसके भार में वृद्धि हो जाती है। निम्न में से कौन सी अक्रिय गैस है? Option D helium H E. Soda water बनाने के लिए कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? Option D carbon dioxide C O two. अगला क्वेश्चन है, वनस्पति जगत का सबसे बड़ा समूह कौन सा है? तो ऑप्शन ए थैलोफाइटा। मनुष्य में भोजन का पाचन कहाँ से प्रारंभ होता है? ऑप्शन ए मुख से प्रारंभ होता है। गाइस अगला क्वेश्चन है, एक गांव की जनसंख्या कितनी है? एक गांव की जनसंख्या अठहत्तर हज़ार छः सौ बानवे और इनमें से उनतीस हज़ार छः सौ बयालीस पुरुष हैं। उनतीस हज़ार छः सौ बयालीस क्या हैं पुरुष और अट्ठाईस हज़ार एक सौ सड़सठ क्या हैं महिलाएं हैं तथा शेष बच्चे हैं। तो बच्चों की संख्या बतानी, तो पुरुष और महिलाओं की पहले संख्या हम लोग काउंट कर लेते हैं कितनी है टोटल। तो देखिए दो सात नौ, चार छः दस की जीरो हासिल लगा एक, सात और एक आठ, नौ आठ सत्रह के साथ हासिल लगा एक, पाँच, सत्तावन हज़ार आठ सौ नौ ये महिला पुरुष हैं। और जो बचे हुए हैं, बचे हुए जो हैं वो शेष बच्चे हैं। तो शेष बच्चे कितने हो गए? अठहत्तर हज़ार। टोटल जनसंख्या से पुरुष और महिलाओं की जनसंख्या को घटा देंगे तो घटा देते हैं अट्ठावन हज़ार सॉरी सत्तावन हज़ार आठ सौ नौ, तो आपकी बच्चों की संख्या आ जाएगी। तो बारह में से नौ जाएगा तो आपका तीन, आठ में से जीरो गया तो आठ हो जाएगा। फिर फिर एक उतारा लेंगे, सोलह में से आठ गया तो आपका आठ, यहाँ सात में से सात जीरो, सात में से पाँच गया तो दो, बीस हज़ार आठ सौ तिरासी आपका आंसर हो जाएगा। Option A is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। निम्न में से कौन सा कथन सही है?
इसका हो जाएगा ऑप्शन ए, एक एक अभाज्य संख्या नहीं है, तो ये वाला सही हो जाएगा। देखिए एक अभाज्य संख्या नहीं है बल्कि यह क्या होती है, एक प्राकृत संख्या होती है, पूर्णांक संख्या होती है, वास्तविक संख्या होती है, रियल नंबर होता है। ओके गाइस, चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। गाइस अगला क्वेश्चन है, उस वर्ग का क्षेत्रफल कितना होगा। देखिए वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा स्क्वायर। अगर हमें भुजा पता चल जाए तो हम लोग क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। और आगे क्या कहता है, जिसका परिमाप क्या है 8 मीटर। तो वर्ग का परिमाप क्या होता है, वर्ग का परिमाप क्या होता है, ये होता है फोर इंटू भुजा। तो वर्ग का परिमाप आपको दिया हुआ है 8 मीटर का है, तो देखिए यहाँ 8 मीटर नहीं होगा, 48 मीटर हो जाएगा। थोड़ा सा सुधार कर लीजिएगा तो आपका 48 ये हो जाएगा और 4 इंटू भुजा ये हो जाएगा। 4 से काटेंगे तो आपका भुजा कितना आ जाएगा, चार एकम चार, चार दूनी आठ, बारह। अब वर्ग का क्षेत्रफल निकालना है तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा स्क्वायर। तो 12 का स्क्वायर करेंगे तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस मीटर स्क्वायर। तो option B is right answer. Question है, एक ड्रम का दो बटे तीन भाग भरा हुआ है, यदि इसे पूरा भरने के लिए 50 लीटर की आवश्यकता पड़े तो ड्रम के पानी की क्षमता कितनी होगी। तो मैं आपको पहले क्वेश्चन करने से पहले आपको एक बात बताना चाहूँगा, कोई भी चीज़ जो होती है वो अपने आप में हंड्रेड प्रतिशत होती है, और हंड्रेड प्रतिशत क्या होता है, हंड्रेड बटे हंड्रेड, और आपको क्या निकल कर आता, आता है आपका फ्रैक्शन एक बटा एक, या कह सकते हैं एक आता है। तो हम लोग एक ड्रम का इतना भाग भरा हुआ मान लेते हैं, टोटल जो ड्रम की क्षमता है वो टोटल कितनी है, एक। ओके गाइस, और इस ड्रम का दो बटे तीन भाग भरा हुआ है, मतलब एक जो पूरा भाग है ये पूरा भरा हुआ है, मतलब क्षमता है पानी की, ड्रम की क्षमता है पानी भरने की, और जिसमें से दो बटे तीन भाग भरा हुआ है तो मतलब खाली कितना बचेगा, तो एक में से दो बटे तीन घटाएंगे तो आपका कितना आ जाएगा, एक बटे तीन। अब ये एक बटा तीन जो भाग बच ये निकला है, खाली है, शेष है, इसको भरने के लिए कितने लीटर पानी की आवश्यकता पड़ती है, पचास लीटर, मतलब एक बटा तीन बराबर किसके हो जाएगा, पचास के। तो हमें क्षमता बतानी है, तो टोटल क्षमता हम लोगों ने कितनी मानी थी, एक, तो यहाँ से एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तीन का पचास में मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आ जाएगा एक सौ पचास litre. Option A is right answer. अगला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति साधारण ब्याज पर दो वर्ष के लिए बीस हज़ार रुपये उधार लेता है, मतलब स्टार्टिंग में उसने उधार लिया पी, मतलब मूलधन कितना हो गया बीस हज़ार रुपये, और दो वर्ष बाद मतलब आपका टाइम कितना है, टू इयर्स, ब्याज सहित इतना लौटाता है चौबीस हज़ार आठ सौ। तो ब्याज जब लग गया तो आपका ये मिश्र धन में कन्वर्ट हो जाएगा, तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी चौबीस हज़ार आठ सौ। तो ब्याज की दर बतानी है, मतलब स्मॉल are की वैल्यू बतानी है। तो हमें साधारण ब्याज अगर पता चल जाए तो हम लोग दर भी निकाल सकते हैं। तो साधारण ब्याज क्या होता है, ए माइनस पी होता है। तो ऐसा ही यहाँ से निकाल लेंगे, मतलब चौबीस हज़ार आठ सौ से बीस हज़ार घटाएंगे तो आपका कितना आ जाएगा अड़तालीस सौ। कितना आ जाएगा अड़तालीस सौ एस आई। और एस I equal to क्या होता है, एस I हम लोगों ने निकाल लिया है, साधारण ब्याज अड़तालीस सौ, P R T upon hundred, P की वैल्यू कितनी है बीस हज़ार, आर की वैल्यू हमें निकालनी है, टी की वैल्यू है दो वर्ष और बटे में हंड्रेड हो जाएगा, दो जीरो से दो जीरो ये कट जाएगा। अब यहाँ से अड़तालीस सौ किसके बराबर हो जाएगा, तो ऊपर कितना बचा दो सौ ये हो जाएगा और आर की वैल्यू हमें बतानी है और इंटू टू और हो जाएगा। अब दो जीरो से दो जीरो ये कट जाएगा, अब दो से ये काट देंगे अड़तालीस, तो आपका कितना आ जाएगा दो एकम दो, सॉरी दो दूनी चार, दो चक्कू आठ, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, दो से हम लोगों ने अड़तालीस काटा तो आपका कितना निकलेगा, ये निकला आपका दो दूनी चार और दो चक्कू आठ, मतलब चौबीस निकल आया। अब ये आगे दो सौ के आगे दो बचा, इससे हम लोग चौबीस काटेंगे तो आपका कितना आंसर निकलेगा बारह प्रतिशत। कैलकुलेशन आप कर सकते हैं खुद, बारह प्रतिशत is right answer, option C is right answer. अगला क्वेश्चन है, एक बस आठ घंटे में चार सौ किलोमीटर की दूरी तय करता है, टाइम आपका टी बराबर कितना है घंटे में आठ घंटा है, और दूरी और डिस्टेंस कितनी है चार सौ किलोमीटर। तो हमें औसत चाल बतानी है, तो औसत चाल बराबर क्या होता है कुल दूरी बटे कुल समय। तो दूरी कितनी है चार सौ और समय कुल कितना है आठ घंटा, काट देते हैं तो आठ पंचालीस और ज़ीरो, पचास किलोमीटर प्रति घंटा आंसर हो जाएगा, option B is right answer. Guys अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी वन पॉइंट ज़ीरो वन के समतुल्य है। चार ऑप्शन है इसमें, देखिए एक चीज़ देखिए सभी में क्या लगा हुआ परसेंटेज और संख्या आपको दे दी गई। अब आपको पता होगा कि किसी भी फ्रैक्शन को या किसी भी संख्या को परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, सौ का मल्टीप्लाई करते हैं, सौ का मल्टीप्लाई कर दिया। अब क्या होगा, बट्टा लगाया और पॉइंट हटाया और नीचे दो जीरो बढ़ा देंगे, तो दो जीरो दो जीरो कट गए, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा एक सौ एक प्रतिशत। ऑप्शन है इज़ राइट आंसर. अगला क्वेश्चन है आपका, किसी व्यापारी को इकतीस रुपये में कोई सामान बेचने पर सात प्रतिशत की हानि होती है, यदि वह सामान पैंतीस रुपये में बेचे तो कितना प्रतिशत लाभ होगा? परसेंटेज और प्रॉफिट निकालने के लिए हमें कॉस्ट प्राइस पता होना चाहिए, क्रय मूल्य पता होना चाहिए। तो क्वेश्चन क्या कहता है, किसी व्यापारी ने इकतीस रुपये में कोई सामान बेचने पर सात प्रतिशत की हानि होती है। तो सीपी को हमेशा हम लोग क्या मानते हैं, हंड्रेड प्रतिशत मानते हैं। और सीपी में कोई अगर प्रॉफिट जुड़ जाए या लॉस घट जाए तो वो सेलिंग प्राइस में कन्वर्ट हो जाता है। तो देखिए सात प्रतिशत की हानि हो रही तो सौ में से सात प्रतिशत घटाएंगे तो नाइन्टी थ्री वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, इकतीस रुपये के बराबर, क्योंकि इकतीस रुपये में कोई सामान बेच रहा है ना। जब नाइन्टी थ्री की वैल्यू है आपकी इकतीस सॉरी इकतीस रुपया, तो आपकी एक परसेंट की वैल्यू क्या हो जाएगी, काट लेते हैं तो आपका आ जाएगा इकतीस तिया तिरानवे, मतलब एक बटा तीन आ जाएगा आपका। कितना आ जाएगा, एक बटे तीन। अब वही सामान पैंतीस रुपये में बेचें तो एक परसेंट की वैल्यू है आपकी एक बटा तीन, तो हम लोग कॉस्ट प्राइस निकाल लेते हैं, तो सौ परसेंट की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, सौ बटा तीन। अब देखिए गाइस, अब वह सामान पैंतीस रुपये में बेचे तो कितना प्रतिशत लाभ होगा। अब पैंतीस रुपये की बात हो रही है और प्रतिशत और प्रॉफिट भी बताना है, तो परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट क्या होगा, S P minus C P होता है। प्रॉफिट कब होता है, जब सेलिंग प्राइस बड़ा होता है। सेलिंग प्राइस यहाँ पर कितना है, पैंतीस प्रतिशत, तो मतलब पैंतीस रुपये, तो पैंतीस में से हंड्रेड बटे तीन घटा देंगे तो आपका कॉस्ट प्राइस तो मैंने निकाल ही लिया है, सी पी बराबर हंड्रेड प्रतिशत माना था तो हंड्रेड बटे तीन आया था, तो हंड्रेड बटे तीन निकाल लेंगे। तो और बटे में सी पी को रखेंगे, सी पी कितना है हंड्रेड बटे तीन, और इंटू हंड्रेड कर देंगे तो आपका परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट निकल आएगा। अब इसको अगर सॉल्व करेंगे तो कैसे करेंगे, तो देखिए यहाँ पर एलसीएम कितना हो जाएगा तीन, और ऊपर पैंतीस में तीन का मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, पाँच पंद्रह कि पाँच हासिल लगा एक, तीन त्रिकन नौ, एक सौ पाँच आ जाएगा। और ऊपर कितना आ जाएगा हंड्रेड बटे तीन, फिर नीचे कितना है सौ बटे तीन और इंटू हंड्रेड है। तीन से तीन कट जाएगा और एक सौ पाँच में से सौ जाएगा तो आपका पाँच आ जाएगा, मतलब पाँच बटे सौ इंटू हंड्रेड, तो सौ से सौ कट जाएगा तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, option C is right answer, पाँच प्रतिशत आपका आंसर आ जाएगा। I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए अगला, आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।